Hello student, welcome to our YouTube channel. तो चलिए आज स्टार्ट करते हैं हम लोग हमारा chapter number one life science का और उसके MCQ है। इसके पहले मैंने आप लोगों के लिए जो शॉर्ट टाइप क्वेश्चन थे, वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चंस, उसके भी आंसर प्रोवाइड करा रखे हैं आपके हमारे इस चैनल पे आपके लिए, तो आप उसको देख लीजिएगा, जिससे और अच्छे से आप लोग को इस चैप्टर के बारे में स्टडी भी हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए आज स्टार्ट करते हैं हमारा फर्स्ट वाला चैप्टर और MCQ से। तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, कार्बनिक अणुओं एवं समुद्री जल का के घोल को किस साइंटिस्ट ने कार्बनिक रस यानी ऑर्गेनिक सूप कहा था? जे वी एस हॉल्डेन ने कहा था। सेकेंड नंबर जो क्वेश्चन है, जीव विज्ञान एंड बायोलॉजी के शब्द को की रचना किसने की थी? तो राइट आंसर है लैमार्क। प्राणी विज्ञान एंड जूलॉजी का जनक किसे कहा जाता है? राइट आंसर है अरस्तु। ठीक है, उसके बाद हम लोग देखते हैं, उसके बाद है हमारा कि फाइलम यानी फाइलम शब्द की रचना किसने की थी? राइट आंसर है कुवियर ने की थी। किस जंतु के हृदय में यहाँ थ्री बाई हाफ प्रकोष्ठ लिखा है, पर थ्री ही होता है प्रकोष्ठ यानी चैम्बर जिसको कहा जाता है वो होता है। तो मगरमच्छ के हृदय में आ, तीन प्रकोष्ठ यानी तीन चैम्बर होते हैं। और फिलोसफिया बोटैनिका शब्द की रचना किसने की थी? लीनियस ने की थी। किस फाइलम के जंतुओं का प्रचलन अंग यानी ट्यूब फीट होता है? मोलास्का, एनिलिडा या इकाइनोमर इकाइनोडर्मेटा या निडेरिया? तो राइट आंसर होगा इकाइनोडर्मेटा। ठीक है, उसके बाद के क्वेश्चन, किस फाइलम के प्राणियों में संधियुक्त भुजाएं होती हैं? तो आर्थ्रोपोडा में संधियुक्त भुजाएं होती हैं। और परितंत्र, पारितंत्र जिसको कहते हैं इको इकोसिस्टम शब्द की उत्पत्ति लैटिन शब्द ओको ओकियोस से हुआ था, जिसका अर्थ है भोजन, आवास या घर, आकार या देहभार। तो राइट आंसर होगा आवास घर। निम्नलिखित में से कौन से विशेष समूह का सटीक उदाहरण है? वेल, चमगादड़, कबूतर, मेरुदंडी, ये क्या है? उसके बाद है तारा मछली, रोहू, कतला, मत्स्य, मशरूम, ईस्ट, फर्न, फंगी और स्पंज, यूग्लीना, पैरा, पैरामीशियम, तो प्रोटिस्टा। तो राइट आंसर होगा हमारा तारा मछली, रोहू, कतला जो मत्स्य समूह का प्राणी है, जो ये सही उदाहरण दिया गया है। उसके बाद है कि निम्नलिखित में से कौन द्विपदीय वैज्ञानिक का नाम का उदाहरण, द्विपदीय वैज्ञानिक नाम का उदाहरण है? तो होना होगा जो राइट आंसर होगा वो है राना राना टिग्रेना। ठीक है, उसके बाद है ट्वेल्व नंबर जो क्वेश्चन है हमारे पास, किस समूह में नग्न बीजी पौधों को रखा गया है? तो जिम्नोस्पर्म में रखा गया है, ये हम सभी जानते हैं। किस समूह के पौधों का बीज फल के अंदर स्थित होता है? फल के अंदर स्थित होता है, तो एंजियोस्पर्म में होता है। ठीक है, तो इस तरह से करके हमारे पास थर्टीन क्वेश्चंस हमने कर रखे।
तो नेक्स्ट है हमारे पास, जैसा कि यहाँ पर हम चौदह नंबर क्वेश्चन जो हम देख लेंगे, दो प्रकार के स्पोर निर्मित करने वाले पौधे को क्या कहा जाता है? तो होमोस्पोर्स, हेट्रोस्पोर्स या गैमेटोफाइट या स्पोरोफाइट। तो उसका राइट आंसर होगा स्पोरोफाइट कहा जाता है। ठीक है, फिफ्टी नंबर क्वेश्चन है, किस वर्ग के प्राणियों के हृदय में चार प्रकोष्ठ होते हैं? तो मैमल्स की तरह पक्षियों के भी हृदय में चार प्रकोष्ठ यानी चार चैम्बर होते हैं, दो आलिंद दो निलय, इस तरह से करके। ठीक है, और किस वर्ग के प्राणियों का पूंछ यानी टेल आवास निर्माण पोषण एवं प्रचलन में सहायक होता है? तो लार्वेसी राइट आंसर होगा। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन, मैंने पहले राइट आंसर सिक्स सेवनटीन लिख दिया था, बाद में सिक्सटीन लिखा है, तो आप ये देख सकते हैं, मैं बोल के भी बता दे रही हूँ। किस वर्ग के प्राणियों का इंडोस्केलेटन यानी अंतः कंकाल कार्टिलेज का बना होता है? ठीक है, तो राइट आंसर होगा कॉन्ड्रिक्थाइस। ठीक है, उसके बाद है एटीन नंबर क्वेश्चन है कि बिना जबड़ा के प्राणियों का उत्तम वर्ग में रखा गया है, बिना जबड़ा के प्राणियों को किस उत्तम वर्ग में रखा गया है? तो राइट आंसर होगा एग्नेथा। ठीक है, वो भी देख ले, यानी राइट आंसर बिना जबड़े के प्राणियों को किस उत्तम वर्ग यानी सुपर क्लास में रखा गया है, तो राइट आंसर होगा एग्नेथा। ठीक है, तो इस तरह से करके हमारा जो टोटल क्वेश्चंस था 18 क्वेश्चन हमने यहाँ पर देखा, उसका आंसर भी हमने किया, और भी बहुत सारे क्वेश्चंस मिलते जाएंगे। आप बस अच्छे से स्टडी करिए और स्टडी करने के साथ साथ साइंस को रटना बिल्कुल भी नहीं है। साइंस को अपने आसपास ही तलाशिए, हमें आसपास ही मिलेगा, हमारे आसपास के इन्वायरमेंट में ही हम बहुत कुछ देखेंगे और उसके बाद हम जल्दी से याद करते जाएंगे। साइंटिफिक नेम को बहुत आस-, आसानी से याद किया जा सकता है। एक एक चीज़ को देखिए और उसके बाद याद करिए, अरे इसका साइंटिस्ट साइंटिफिक नेम ये था क्या। तो इस तरह से आप जब तक अपने व्यवहारिक जीवन में नहीं लाएंगे, साइंस को रटने की ज़रूरत नहीं है, वो बहुत ईजी हो जाएगा। तो व्यवहारिक जीवन में ले आइए साइंस को और बस इंजॉय करिए। ठीक है, तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना पढ़ाई अच्छे से करिए। Okay, bye bye, thank you.